बोचपुरी फिल्म के मेगा स्टार रवी किशन के पास आज नाम, शोहरत और धंदौलत की कोई कमी नहीं है एक फिल्म के लिए उन्हें लाखोर रुपे मिलते हैं, आज उनके पास वीम जबलू है लेकिन क्या आप जानते हैं कि रवी कभी भूखे पेट सोने को मचबूर थे उन्होंने सफलता कि ये मनजिल, लंबे संघर्श और कड़ी महनत के बाद पाई है एक रिपोर्ट की माने तो रवी ने बताया कि उन्हें बचपन से ही आक्टिंग का शौक था गाउ में जब भी नाटक होता था तो वो उसमें रोल किया करते थे उन्होंने कहा कि दिखने में वो काफी सुन्दर थे इसलिए गाउ में लोग उन्हें ज़ादा तर महीला का रोल देते थे लेकिन उन पर बस आक्टिंग का भूत सवार रहता था इसलिए महीला बनने से भी वो परहेज नहीं करते थे रवी रामलीला में सीता का रोल करते थे रवी के पिता जी को पसद नहीं था कि उनका बेटा पढ़ने लिखने की जगे नाचक में आक्टिंग करे उनके पिता जी को लगता था कि उनका बेटा नालायक हो गया है और वो अपने जीवन में कुछ नहीं कर पाएगा और खांदान का नाम खराब करेगा नाराज पिता जी रवी की पिटाई कर देते थे और एक दिन घुसे में आकर रवी के पिता ने उनकी खुब पिटाई भी कर दी उसके बाद उनकी माने उन्हें बचाने की कोशिच भी की लेकिन रवी के पिता जी मानने को तैयार नहीं थे इसके बाद रवी की माने कहा कि बेटा जान बचा कर यहां से भाग जाओ मा की बात मान रवी घर छोड़ कर निकल गए और मुंबई पहुँच गए नेक्स्ट नाइन न्यूज भोचपुरिया के रिपोर्ट